आयुष्मान कार्ड से अब ज्यादा बीमारियों का इलाज हो सकेगा और वो भी बिल्कुल मुफ्त में। बिल्कुल सही सुना आपने। सरकार 70 साल और उससे ज्यादा उम्र के सभी नागरिकों को आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन योजना का लाभ देने का ऐलान कर चुकी है। अब मैं आपको बताऊं, आयुष्मान योजना का संचालन करने वाला एनएचए, जिसने बुजुर्गों के लिए और ज्यादा स्वास्थ्य पैकेज इस योजना में जोड़ने की आवश्यकता पर विचार करना शुरू कर दिया है। अब इसका फायदा ये होगा कि बुजुर्गों को बेहतर स्वास्थ्य सेवाएं इससे मिल सकेंगी और अगर ऐसा हो जाता है तो ज्यादा बीमारियों का इलाज बुजुर्ग फ्री में रजिस्टर्ड सरकारी और साथ ही प्राइवेट हॉस्पिटल्स में भी करा सकेंगे। अब मैं आपको ये भी बता दूं कि पिछले महीने ही नरेंद्र मोदी कैबिनेट 70 साल और उससे ज्यादा उम्र के सभी बुजुर्गों, चाहे उनकी आर्थिक स्थिति कैसी भी क्यों ना हो, इन्हें आयुष्मान भारत योजना के दायरे में लाने का ऐलान कर चुकी है। सरकार ने इस ऐलान से लगभग 6 करोड़ सीनियर सिटीजन्स और देश के करीब 4.5 करोड़ परिवारों को सीधा-सीधा फायदा होने की उम्मीद जाहिर की थी। मैं आपको बता दूं, समाचार एजेंसी पीटीआई की एक रिपोर्ट ये कहती है कि आधिकारिक सूत्रों ने जानकारी दे दी है कि विस्तारित योजना इसी महीने के आखिर तक लागू होने वाली है और इसका सीधा लाभ लगभग 4.5 करोड़ परिवारों के 6 करोड़ नागरिकों को मिलने वाला है। स्वास्थ्य लाभ पैकेज पर निर्णय लेने वाली समिति इस बात पर विचार कर रही है आ, कि कौन-कौन से स्वास्थ्य पैकेज आयुष्मान योजना में जोड़े जा सकते हैं जिससे कि लोगों को ज्यादा इसका फायदा मिल सके। अब मैं आपको बता दूं, जो अभी योजना चल रही है इसके अंदर एक हजार नौ सौ उनचास चिकित्सा प्रक्रियाएं शामिल हैं, जो कि सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन अलग-अलग चिकित्सा विशेषज्ञताओं का को कवर करती है और जिससे कि सामान्य चिकित्सा, सर्जरी, कैंसर, हार्ट से जुड़ा अगर कोई रोग है, इसके अलावा जो लाभार्थियों को अस्पताल की सेवाएं हैं जिसमें दवाएं हैं, डायग्नोस्टिक सेवाएं हैं, खाना पीना है और साथ ही आवास भी मुफ्त में दिए जाते हैं। मैं आपको ये भी बता दूं, अल्जाइमर और डिमेंशिया जैसी जो मानसिक स्वास्थ्य समस्याएं हैं उनके कारण होने वाले अस्पताल में भर्ती सेवाएं भी इसी आयुष्मान योजना में कवर हो जाती हैं। अब जिन लोगों का आयुष्मान कार्ड बना हुआ है वो इसके जरिए 5 लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज का सीधे-सीधे लाभ उठा सकते हैं। 1 सितंबर तक बारह हजार छह सौ छियानवे निजी अस्पतालों सहित कुल बताया जाता है twenty nine thousand six hundred forty eight अस्पताल आयुष्मान योजना के तहत सूचीबद्ध थे, लिस्टेड थे और ये योजना फिलहाल 33 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में लागू भी है। हालांकि दिल्ली, ओडिशा और पश्चिम बंगाल में इसे अभी तक लागू नहीं किया गया है, लेकिन अब जब इसका दायरा बढ़ाया जा रहा है, यानी कि 70 साल से जिनकी ज्यादा उम्र है उनको, चाहे उनकी आर्थिक स्थिति कैसी भी क्यों ना हो, उनको इसमें कैसे कवर किया जाए और ज्यादा से ज्यादा अगर बीमारी है उसको कैसे इसमें इलाज को लेकर कवर किया जा सके, इस वक्त सरकार इस पर काम भी कर रही है और इसका दायरा भी अब बढ़ने वाला है। तो इससे सीधे-सीधे 4.5 करोड़ परिवारों को फायदा भी मिलने वाला है, यही इसको लेकर जानकारी सामने आई है।